Good morning all students. आज हम अपना नया वीडियो लेकर आपके सामने हैं। आज हम अपना तीसरा चैप्टर शुरू करेंगे, जिसका नाम है परागण। परागण Pollination क्या होता है, किस प्रकार से होता है और कितने प्रकार का होता है, इस सब के विषय में अपन इस चैप्टर में पढ़ेंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे फिर से कहूँगा कि वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जो आगे जो नए वीडियो आने वाले हैं उसका भी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। परागण, सबसे पहले परागण की परिभाषा की बात करेंगे। परागण किसे कहते हैं? तो पुष्प के परागकोश से पराग कणों का अंडप की वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण की क्रिया, मैंने यह अंडरलाइन किया है क्रिया को परागण कहते हैं। यानी परागण एक प्रकार की क्रिया है। ध्यान दीजिए, यहां पर परागकण और परागण दोनों में डिफरेंस है। यहां पर परागकण जिस क्रिया द्वारा वर्तिकाग्र पर पहुंचेंगे उस क्रिया को कहते हैं परागण। ठीक है, परिभाषा सबको समझ में आ गई होगी, क्योंकि पुष्प की संरचना जब हमने आपको बताई थी तो उसमें बताया था कि किस प्रकार से पुष्प में पुंकेसर के भीतर परागकोश जो होता है उसमें परागकण कैसे होते हैं, कैसे उनका डेवलपमेंट होता है, ये पढ़ चुके हैं अपन। और वर्तिकाग्र कैसी होती है, कहाँ पर होती है, ये भी अपन पढ़ चुके हैं। तो पुष्प के परागकोश से पराग कणों का अंडप की वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण की क्रिया ही परागण कहलाती है। इसके बाद इसके टाइप्स की बात करेंगे, परागण के प्रकार। टाइप्स की बात करें तो परागण जो है ये दो प्रकार का होता है, एक है स्वपरागण और एक होता है परपरागण। स्वपरागण किसे कहेंगे? स्व अंग्रेजी में बोलेंगे सेल्फ Pollination।
ऐसा परागण जिसमें एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर स्वतः ही गिर जाए, यानी किसी के हेल्प की कोई आवश्यकता नहीं हो, स्वतः ही गिर जाएँ, तो इसे स्वपरागण कहते हैं। जबकि दूसरा प्रकार है परपरागण। परपरागण तब कहेंगे जब किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ेगी। तो हम पहले स्टार्ट करेंगे स्वपरागण। स्वपरागण जो है, ये स्वपरागण दो प्रकार से हो सकता है। पहला है स्वक युग्मन या ऑटोगैमी और दूसरा है सजात पुष्पी परागण या जीटोनोगैमी। पहला है स्वक युग्मन। दोनों की परिभाषाएँ अलग अलग है। स्वक युग्मन होगा तो जब एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुँचते हैं, यानी फ्लावर जो है वो उभलिंगी होना जरूरी है इसके लिए, क्योंकि पुष्प एक ही होगा तो उसी पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर गिरेंगे, तो इस प्रक्रिया को स्वक युग्मन या ऑटोगैमी कहेंगे। इसका एग्जाम्पल है मटर। मटर जो कि एक उभलिंगी पादप होता है, इसके बारे में आपने कभी कक्षा दस में पढ़ा होगा। इसके बाद में अगला है सजात पुष्पी परागण। सजात पुष्पी परागण, सजात पुष्पी परागण है तो जब इसे कहेंगे परिभाषित रूप में, जब एक पुष्प के परागकण उसी पौधे पर स्थित दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुँचते हैं, यानी पुष्प जो है वो दो हो गए लेकिन पादप एक ही है, तो उस स्थिति में इसे कहेंगे सजात पुष्पी, यानी समान जात वाला पुष्प। तो इसका एग्जाम्पल है मक्का ककड़ी। मक्का जो है ये हम मक्का और ककड़ी जो जो है इसे अपन पर परागण की श्रेणी में भी पढ़ते हैं, क्योंकि जब हम प्रैक्टिकल में चलेंगे तो मक्का में परागण प्रक्रिया का अध्ययन वहाँ आएगा और वो तीन नंबर का क्वेश्चन आपके सभी बच्चों के आता है। तो इसे हम डिटेल में थोड़ा प्रैक्टिकल के समय और पढ़ेंगे। सजात पुष्पी परागण जो है ये आनुवांशिक रूप से स्वपरागण है। आनुवांशिक रूप से स्वपरागण क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें लक्षणों में कोई परिवर्तन नहीं होता, किंतु पारिस्थितिकी दृष्टि से इसे परपरागण मानते हैं। पारिस्थितिकी दृष्टि से परपरागण क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके लिए किसी माध्यम की आवश्यकता भी हो सकती है, यानी ये कभी-कभी वायु द्वारा भी हो सकता है या वायु द्वारा भी होता है। तो जब माध्यम की आवश्यकता पड़ गई तो फिर इस स्थिति में इसको परपरागण की श्रेणी में माना जाता है। अब हम स्वपरागण के लिए adaptation की बात करेंगे, अनुकूलन की बात करेंगे। यदि स्वपरागण होगा तो उसके लिए क्या-क्या विशेषताएं पादप में होनी चाहिए, या पादप जो है वो प्रकृति के किस प्रकार से अनुकूल होना चाहिए। अनुकूलन, adaptation यानी स्वयं को ढालना। तो पादप जो है वो कैसे अपने अंदर चेंजेस करेगा तभी उसमें स्वपरागण होगा। तो उसके लिए पहला कंडीशन है उभयलिंगिता, बाई सेक्सुअलिटी। उभयलिंगिता मतलब नर और मादा पुष्प, नर और मादा भाग एक ही पुष्प में होने चाहिए। यदि ऐसा होगा तो स्वपरागण संभव है। तो इसका एग्जाम्पल है मटर। दूसरा है समकाल पक्वता, होमोगेमी। सम यानी समान, काल यानी समय और पक्वता यानी पकना। यदि होमो यानी समान गेमीट्स, गेमीट्स जो है वो समान समय पर पकें यानी वो परिपक्व हों, तो उस स्थिति में इसे समकाल पक्वता कहते हैं। यानी जिस समय पर परागकोश से परागकण निकले उसी समय वर्तिकाग्र का भी परिपक्व होना आवश्यक है। यदि दोनों समान समय पर हो रहा है तो स्वपरागण जो है वो संभव होगा। इसका एग्जाम्पल होगा सदाबहार, गुल अब्बास। तीसरा इसका अनुकूलन है अनुन्मिल्यता। अनुन्मिल्यता या क्लास्टोगेमी। अनुन्मिल्यता मतलब ऐसे पुष्प जो कि बंद प्रकार के होते हैं, यानी क्लोज फ्लावर। क्लोज फ्लावर से तात्पर्य है कि उनके बाह्य भाग, जिनको अपन ने बाह्य दल और दल कहा था, ये बाह्य दल और दल जो है ये पूर्णतया घेरे हुए, ढके हुए रहते हैं जायांग और पुमंग को। यदि जायांग और पुमंग को पूर्णतया ढके हुए रहेंगे तो परागकणों के बाहर निकलने की संभावना समाप्त हो जाएगी। तो उस स्थिति में इसको कहेंगे अनुन्मिल्यता, क्लेस्टोगेमी। अंदर होंगे तो भी स्वपरागण की संभावना बढ़ जाएगी। तो इसका एग्जाम्पल होगा बच्चों वायोला और कनकोआ नाम के पादप। इसके बाद में स्वपरागण के लाभ की बात करें तो स्वपरागण के जो लाभ है, क्या-क्या लाभ होते हैं। स्वपरागण यदि हो रहा है तो उसके लिए परागकणों की कम आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि परागकण यदि कम भी होंगे तो भी, क्योंकि एक ही पुष्प के परागकोश से निकलकर उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पहुंच रहे तो लंबी दूरी तय नहीं करनी, तो इसलिए परागकण यदि कम भी है तो भी इसमें आराम से काम चल जाएगा। दूसरा, ये प्रक्रिया बहुत आसान है क्योंकि किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है, इसलिए प्रक्रिया बहुत ही सिंपल प्रकार की है। तीसरा इसका लाभ है, इससे उत्पन्न बीज शुद्ध नस्ल के होते हैं, यानी शुद्ध नस्ल से तात्पर्य है कि जिस भी पुष्प के परागकण निकलकर जिस पुष्प की वर्तिकाग्र पर गए हैं केवल वो ही लक्षण प्रदर्शित होंगे, नए कोई लक्षण प्रदर्शित नहीं होंगे। और चौथा लाभ है पुष्प का रंगीन सुगंधित होना आवश्यक नहीं है, क्योंकि रंगीन और कलरफुल होगा तो कीट हो सकता है उसकी तरफ आकर्षित हो, सुगंधित होगा तो भी कीट आकर्षित हो सकते हैं। तो यहाँ पर माध्यम की आवश्यकता है ही नहीं, इसलिए स्वपरागण यदि हो रहा है तो उसके लिए पुष्प का रंगीन और सुगंधित होना आवश्यक नहीं है। इसी प्रकार से स्वपरागण से हानियां भी हो सकती है। स्वपरागण से हानि पहली हानि है कि संकर विकसित नहीं होते, हाइब्रिड विकसित नहीं होते। हाइब्रिड बोले तो नवीन लक्षण वाले पौधे या पुष्प जो है वो विकसित नहीं होते, ये इसकी पहली हानि है। दूसरा, इसमें बीज जो है वो हल्के, छोटे और कम संख्या में बनते हैं। स्वपरागण यदि होता है तो छोटे और कम संख्या में बीज बनते हैं। और पादप के विकास, तीसरा है पादप के विकास की संभावना समाप्त हो जाती है, यानी नए नए जो डेवलपमेंट होने चाहिए, नया नया जो adaptation होना चाहिए वो पादप में नहीं हो पाता, पादप का विकास जो है वो संभव नहीं हो पाता। ये स्वपरागण से हानि है। इसके बाद में है परपरागण। दूसरा टाइप है परपरागण या क्रॉस pollination या सजात परागण भी कहते हैं इसको, जेनोगैमी भी कहते हैं, जेनोगैमी भी इसे कहा जाता है। तो इसकी परिभाषा यदि अपन देखें तो परिभाषा हो जाएगी जब एक पौधे के पुष्प के परागकण उसी जाति के किसी दूसरे पौधे के पुष्प की वर्तिकाग्र पर किसी माध्यम द्वारा पहुंचते हैं तो इसे परपरागण कहते हैं। यहाँ पर बच्चों माध्यम का होना बहुत आवश्यक है तो ही परपरागण होगा। परपरागण के लिए अनुकूलन क्या-क्या होने चाहिए? जैसे स्वपरागण के लिए अनुकूलन थे वैसे ही परपरागण के लिए भी अनुकूलन होने चाहिए। और पहला अनुकूलन क्या है? स्वबंध्यता, सेल्फ स्टेरिलिटी। स्वबंध्यता, स्वबंध्यता से तात्पर्य है स्व यानी स्वयं का, बंध्यता यानी स्टेरिलिटी। स्टेरिलिटी बोलते हैं कि यदि किसी पुष्प के परागकण उस पुष्प की वर्तिकाग्र पर जाकर अंकुरित नहीं हो या निषेचन का प्रदर्शन नहीं करे तो उसे बंध्यता या बांझपन कहते हैं। तो स्वबंध्यता यदि होगी, चाहे पुष्प उभयलिंगी है लेकिन यदि स्वबंध्यता होगी तो उस स्थिति में उस पुष्प के परागकण उस पुष्प की वर्तिकाग्र पर जाकर निषेचित, निषेचन के लिए आगे नहीं बढ़ सकते, तो उस स्थिति में इसे कहेंगे स्वबंध्यता। इसका एग्जाम्पल है अंगूर और पेटोनिया। दूसरा है परपरागण के लिए अनुकूलन एकलिंगिता।
एक लिंगिता यूनिसेक्सुअलिटी। एक लिंगिता से तात्पर्य है कि पौधा कोई भी हो उसमें एक लिंगी पुष्प यानी नर पुष्प अलग होना चाहिए, मादा पुष्प अलग होना चाहिए। यानी नर और मादा पुष्प यानी दोनों अलग-अलग हैं तो उस स्थिति में भी परपरागण होगा। ठीक है, इसे स्वपरागण का प्रकार भी मानते हैं, क्योंकि स्वपरागण का प्रकार क्यों मान रहे हैं इसे, क्योंकि कई बार जो है मादा पुष्प एक ही, सॉरी, जो नर और मादा पुष्प है जो वो एक ही पौधे पर होते हैं, तो स्वतः ही वो कई बार पराग, परागकण जो है वो वर्तिकाग्र पर गिर जाते हैं, तो इसे कई बार स्वपरागण का भी प्रकार मान लिया जाता है। बाकी ये एक लिंगिता की श्रेणी में आएगा। तीसरा है भिन्न काल परिपक्वता या भिन्न काल पक्वता। पहले वाले में था स्वपरागण में समकाल पक्वता, यहाँ पर है भिन्न काल पक्वता, डाइकोगमी। भिन्न काल पक्वता मतलब अलग-अलग समय पर परिपक्व होना। यदि ये दो प्रकार की हो सकती है, एक है पुंपूर्वता या प्रोटेंड्री। पुंपूर्वता होगी तो नर भाग जो है वो स्त्री भाग की तुलना में पहले परिपक्व होगा। इसका एग्जाम्पल होगा गुड़हल, कपास, सूरजमुखी। और दूसरा है स्त्री पूर्वता या प्रोटोगाइनी। यदि प्रोटोगाइनी है तो उस स्थिति में स्त्री भाग यानी जायांग, जायांग जो है वो पुमंग से पहले विकसित होगा। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा ब्रेसिकेसी कुल के पादप तथा चंपा, बरगद आदि के पादप। इसके बाद में चौथा चौथा जो अनुकूलन है वो है अवरुद्ध परागणता या हर्कोगेमी। संरचनात्मक अवरोध भी कह सकते हैं इसको। संरचनात्मक अवरोध से तात्पर्य है कि यदि पुष्प की संरचना, पुष्प हो सकता है कि द्विलिंगी हो, लेकिन पुष्प की संरचना ही कुछ ऐसी है कि वो परागण को होने ही नहीं दे रही। यानी कह दें कि पुष्प की वर्तिकाग्र बहुत बड़ी है या पुष्प का जो है क्या नाम से परागकोश जो है वो बहुत नीचे स्थित है, तो उस स्थिति में भी परागण जो है वो संभव नहीं होगा। इसका एग्जाम्पल है कैरियोफिलेसी कुल के पौधे। और पांचवा जो अनुकूलन है वो है विषमवर्तिकात्व। विषमवर्तिकात्व यानी इसका एग्जाम्पल जो दे रखा है वो है प्रिमुला। विषमवर्तिकात्व का मतलब है यदि एक ही पुष्प पर दो, एक ही पादप पर दो प्रकार के पुष्प हैं, हो सकता है कि एक पुष्प की वर्तिका थोड़ी लंबी हो, दूसरे पुष्प की वर्तिका कम लंबी हो या बौनी हो, तो उसी पुष्प की क्रमशः उसी पुष्प की वर्तिका के अलावा जो परागकोश है वो हो सकता है कि ऊपर हो या नीचे हो, यानी लंबाई में डिफरेंस हो जाए। यानी जो है पुष्प, जैसे पुष्प की संरचना हमने पढ़ी थी, तो पुष्प की संरचना में इधर देखिए आप, जैसे मान लीजिए कि ये ये पुष्प की क्या है बच्चों, वर्तिका। इधर देख, एक मिनट मैं यहाँ बना दूं पहले, ये देखें, यदि ये पुष्प की वर्तिकाग्र, ठीक है, और ये वर्त, ये वर्तिका और ये पुष्प के परागकोश, हो सकता है कि ये बहुत ज़्यादा नीचे रह जाएं या हो सकता है ये बहुत ज़्यादा कहाँ चले जाएं, ऊपर। तो दोनों ही स्थितियों में यहाँ से परागकण जो है वो निकलकर यहाँ पर पहुँचना संभव नहीं होगा। इसके लिए किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ेगी, किसी माध्यम में अभी अपन आगे पढ़ेंगे माध्यम कौन-कौन से होते हैं, तो उन माध्यमों की सहायता से ही परागण होगा। तो इसे अपन कहेंगे विषम वर्तिकात्व या हेटेरोस्टाइली। इसके बाद में है परपरागण की विधियां। परपरागण की विधियां कौन-कौन सी है? परपरागण जो है ये इसकी पांच विधियां जो है यहाँ पर आपके सिलेबस में दी गई है। पहला है वायु परागण। यदि परागण जो है वो वायु के माध्यम से हो रहा है तो परागण वायु परागण कहलाएगा, एनेमोफिली। अब वायु परागण होगा तो उसके लिए परागकणों का हल्का और छोटा और संख्या में बहुत ज़्यादा होना आवश्यक, क्योंकि वायु का प्रवाह किसी भी दिशा में हो सकता है। तो यदि परागकण ज़्यादा मात्रा में होंगे, छोटे होंगे, तो वो आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाएंगे। दूसरा है जल परागण या हाइड्रोफिली। जल परागण होगा, ये जलीय पादपों में होता है। जल परागण दो प्रकार का होता है, अधोजल परागण और अधिजल परागण। हाई हाइफाइड्रोफिली अधोजल परागण, परागण यदि जल के भीतर, यदि पादप जो है पूर्णतः जल निमग्न है, जल में डूबे हुए हैं, तो उस स्थिति में अधोजल परागण होगा। इसका एग्जाम्पल है नाजास और जोस्टेरा। दूसरा है अधिजल परागण। यदि परागण जो है जल की सतह पर हो रहा है, जल की सतह पर मतलब पादप का कुछ भाग जो है वो जल के अंदर है और कुछ भाग जल की सतह के ऊपर है, तो उस स्थिति में परागण वो अधिजल कहलाएगा, एपीहाइड्रोफिली। इसी का एग्जाम्पल है वेलिस्नेरिया। ये एक इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये आपके सिलेबस में है वेलिस्नेरिया। इसके बाद में आगे चलें, तीसरा है कीट परागण, एंटोमोफिली। कीट परागण अधिकांशतः पादपों में होता है, 80% पादपों में कीट परागण ही होता है। अब कीट यानी कीटों के माध्यम से एंटोमोफिली, एंटोमोफिली होगा तो उस स्थिति में पुष्प का सुगंधित होना आवश्यक है, उसमें मकरंद होना आवश्यक है, उसका पुष्प का रंगीन होना आवश्यक है, क्योंकि रंगीन होगा तभी कीट जो है वो पुष्प की तरफ आकर्षित होंगे। एग्जाम्पल है सरसों, साल्विया, आक। यहाँ पर साल्विया जो है ये आपके प्रैक्टिकल में आएगा तीन अंक का। साल्विया के पुष्प में परागण पूछा जाता है, साल्विया के पुष्प में परागण का माध्यम क्या है, तो एग्जाम्पल, तो इसका उत्तर क्या होगा, कीट परागण। चौथा है पक्षी परागण, ऑर्निथोफिली, पक्षी परागण, यानी पक्षियों के माध्यम से होने वाला परागण। कुछ पक्षी होते हैं जैसे कि गुंजन पक्षी, गुंजन पक्षी ऐसे पक्षी जो कि अधिकांशतया पादपों के आसपास ही रहते हैं, वहीं पर चहचहाने की क्रिया करते हैं। तो उन की पक्षियों के माध्यम से होने वाला परागण जो है वो पक्षी परागण कहलाता है। इसका एग्जाम्पल है बिग्नोनिया, पलाश, तंबाकू। और पांचवा प्रकार है चमगादड़ परागण। डरने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर अपन परागण पढ़ रहे हैं, कोविड नाइन्टीन नहीं पढ़ रहे। तो चमगादड़ के माध्यम से भी परागण होगा। अब चमगादड़ जो है इसको क्लिटोफिली कहेंगे। ये चमगादड़ द्वारा परागण हो तो चमगादड़ रात को उड़ती है क्योंकि उसको रात को दिखाई देता है। तो रात के समय जो पुष्प हैं वो कैसे होते हैं, यदि सफ़ेद रंग के हैं तो रात में सफ़ेद रंग के पुष्प आसानी से दिखाई देते हैं, तो उनमें जो परागण होगा वो चमगादड़ परागण कहलाएगा। एग्जाम्पल है कदम्ब और कचनार। आज के वीडियो में इतना ही बच्चों। आज का वीडियो यदि आपको पसंद आया हो, मैं आपको फिर से ये कहूँगा कि वीडियो को लाइक अवश्य करें, सब्सक्राइब भी करें ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो समय-समय पर मिलता रहे। Thank you.